तो गाइस फाइनली हम आ चुके हैं अपनी एक और ब्रांड न्यू वीडियो के साथ। तो देखो गाइस काफ़ी दिनों से वीडियो नहीं आ रही थी बिकॉज़ मैं थोड़ा सा <clears throat> मतलब telegram पे भी बिजी था और अपने वीआईपी मेंबर्स के लिए भी मतलब फुल प्रॉफिट कराने में मतलब लगा हुआ था और बीच में मेरे एक दो दिन फीवर भी हो गया था, तो उस कारण से गाइज मैं वीडियो नहीं ले पाया, मतलब डाल भी नहीं पाया और बना भी नहीं पाया। और इसी चक्कर में गाइज कोर्स का जो पार्ट सेवन है जिसका आप लोग बहुत ही ज़्यादा मतलब डिमांड कर रहे थे और मतलब बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे गाइज, मैं डेली कमेंट पढ़ पढ़ के तंग था, आप लोग कोर्स कोर्स का पार्ट कहाँ है सर, तो वो नहीं आ पा रहा था। बट गाइस ये वीडियो मैं आपको बता देता हूँ, मंडे से कोर्स का पार्ट कंटिन्यू होने वाला होगा। लेकिन गाइस आज वाली जो वीडियो है ना गाइस, वो कोर्स के पार्ट से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए। एंड तक देखना गाइस, ऐसे पॉइंट बताऊंगा जो आपको कोई नहीं बताएगा गाइस और कोई चाहेगा भी नहीं कि आपको पता चले। ये बात रियलिटी में बता रहा हूँ, आपको आगे पता चलेगी। तो गाइस ऐसी चीज़ बताऊंगा जो मतलब बिल्कुल हटके होगी और जानती हो अपना कंटेंट जो है वो दुनिया से हटके होता है। तो गाइस देखो, अब मैं आपको बताता हूँ आज वाली जो वीडियो है, बेसिकली ये जो अकाउंट आप देख रहे होगे ना, ये अकाउंट अभी पंद्रह सौ बयालीस डॉलर है इसमें समथिंग। और काफ़ी सारे बंदे जो अपने telegram पे जानते होंगे, मैं फ्री ग्रुप में बहुत सारे सिग्नल्स भी दे रहा था। आप भी गाइस ज्वाइन हो सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा आपको और ईजिली आप उससे अंडरस्टैंड कर सकते हो और अच्छा खासा प्रॉफिट कर सकते हो। वहाँ पे मैं आपको 98 टू 100% एक्यूरेट सिग्नल्स देता हूँ। तो गाइस देखो, अब वहाँ पे आपने देखा होगा मैं काफ़ी दिन से एक 400-500 डॉलर के अकाउंट से ट्रेड कर रहा था और आपने कितनी बार नोटिस भी किया होगा, काफ़ी बंदों ने नोटिस भी किया, मैं उसको सिग्नल्स के साथ और वीआईपी के कंबाइन से बना बना के मैं उसको डेली थोड़ा थोड़ा ग्रो कर रहा था, क्योंकि पर्सनली मेरे पास इतना टाइम भी नहीं था ट्रेड का, बहुत ज़्यादा बिजी था मैं लास्ट सिक्स डेज़। तो मैंने उसको ग्रो कर करके ऑलमोस्ट मैं उसको 1200 डॉलर पे कल ले आया था, आपने देखा होगा कल मैं लेके आ गया था उसको 1200 डॉलर के आसपास। तो आप देखो गाइस, जो अकाउंट देख रहे हो ना गाइस आप, अब ये आज तो ओटीसी मार्केट है, पूरा सैटरडे है गाइस और सैटरडे को मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो गाइस देखो, अब मैं आपको बताता हूँ। तो देखो गाइस सिंपल सी बात है, आज वाली वीडियो में देखो गाइस यहाँ पे मैं ट्रेड तो लूँगा और आज जो गाइस हम जो मेनली टॉपिक पे डिस्कस करने वाले हैं वो ओटीसी की ट्रिक तो है ही गाइस, बट साथ में गाइस वो एक बहुत ही बड़ा टॉपिक है गाइस जो आप लोग में से मेरे को पता है 90% बंदे उस टॉपिक पे बिल्कुल ध्यान नहीं देते होंगे। और वो टॉपिक देखो गाइस मैं आपको बताता हूँ, रिस्क मैनेजमेंट के ऊपर गाइस मैं आज आपको बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें बताने वाला हूँ। अब काफ़ी सारे बंदे सोचेंगे कि सर ये मनी मैनेजमेंट की वीडियो बता रहे हैं, अभी छोड़ के चले जाते हैं। तो गाइस देखो, मैंने मनी मैनेजमेंट नहीं बताया आपको, ठीक है। ये ज्ञान तो आपको एक हर एक यूट्यूबर जो भी होगा वो ये ज्ञान आपको पेलेगा, बट मैंने याद रखना मनी मैनेजमेंट नहीं कहा, मैंने रिस्क मैनेजमेंट कहा है। और आज वाली वीडियो को अगर आप गलती से छोड़ के चले गए ना अभी, तो गाइस बहुत गंदा रिग्रेट करोगे, याद रखना। और जिन्होंने देखी है ना गाइस वो तो जानेंगे ही क्या चीज़ है और ये क्या उनके लिए कितना बड़ा बेनिफिट इनको होने वाला है इस वीडियो के बाद।
तो गाइस देखो, मनी मैनेजमेंट और रिस्क मैनेजमेंट दुनिया भर का डिफरेंस है। मनी मैनेजमेंट को दिमाग से निकाल दो, ठीक है, वो कोई वर्ड ही नहीं है, वो आया ही नहीं कभी। देखो मैं हूँ आपका मतलब trading mark हूँ, देखो आपको हर चीज़ डिफरेंट ही बताऊंगा, दूसरों जैसी तो कोई चीज़ नहीं है। अपना हर एक कोर्स का पार्ट देखा है आपने, और आज आपको बताने वाला हूँ कि मनी मैनेजमेंट क्या होगा। अब देखो काफ़ी सारे यूट्यूबर आपको बोलेंगे कि आपको मनी मैनेजमेंट से ट्रेड करना है और रिस्क बिल्कुल नहीं लेना है, जितना लो हो सके उतना आपको रिस्क बिल्कुल नहीं लेना है, है? तो देखो गाइज, आज मैं आपको एक TRADING की ना बिटर रियलिटी बता देता हूँ, बहुत ही कड़वी सच्चाई है। आज मैं आपको क्लियर बता रहा हूँ गाइज। देखो अगर आप TRADING में रिस्क नहीं ले रहे हो ना, तो गाइस आपका करियर वहीं ख़त्म है, करियर आपका कभी चालू ही नहीं हुआ, ठीक है। अब ये बात एक याद रख लेना गाइस, TRADING में घुस गए हो ना गाइस, वही एक सबसे बड़ा रिस्क है। तो अब आपको TRADING में जो भी बंदा घुस रहा है वो चाहता है कि प्रॉफिट करना चाहते हो आप, या मन है आपका प्रॉफिट करने का, तो गाइस सबसे बड़ी चीज़ जो आएगी वो होगी गाइस आपके लिए रिस्क फैक्टर। अब अब काफ़ी लोग कहेंगे कि सर रिस्क फैक्टर, अब कब लोग ये यहाँ पे मतलब कई बंदे क्या सोचेंगे कि रिस्क का मतलब ये कह रहे हैं सर कि पूरा पूरा अमाउंट लगा दो। तो भाई रुको, ऐसे जो गधे बंदे हैं उनके लिए आगे वीडियो बनाई हुई है, आप वीडियो को एंड तक देखो, बीच में नहीं छोड़ के जाना गाइस। देखो मैं क्लियर बता रहा हूँ, और ये वाली वीडियो जो है गाइस आपकी आंखें खोल देगी, इसलिए मैं गाइस देखो छः दिन बाद कंटेंट ला रहा हूँ, लेकिन गाइस ये कंटेंट आपकी आंखें खोल देगा। अब मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ गाइस, जिस दिन आप TRADING में घुस गए ना, वो आपने रिस्क ले लिया है, आपने वो पता भी नहीं है लेकिन आपने वो रिस्क ले लिया है। और अब आपको मैं एक चीज़ बताता हूँ, अब कई बंदे क्या सोचते हैं कि वो TRADING में ट्रेड करेंगे, विदाउट रिस्क ट्रेड करेंगे, इतना मनी मैनेजमेंट बनाते हैं और एंड अप लॉस में करते हैं। अब मैं आपको एक रियलिटी बताता हूँ ऐसा क्यों होता है। अब ऐसा गाइस इसलिए होता है ना, आपने मनी मैनेजमेंट चाहे जो भी बना लिया, आपको जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है ना वो रिस्क मैनेजमेंट होती है। अब रिस्क मैनेजमेंट आपका क्या होता है, रिस्क मैनेजमेंट आपका इनडायरेक्टली कहूँ ना तो ये होता है कैलकुलेटेड रिस्क जो आपको लेना होता है। अब मैं आज आपको बता दूं, अगर आप TRADING में रिस्क नहीं ले सकते ना, या आपको मतलब जानते नहीं, और TRADING में ही क्या है इस लाइफ का भी आपको मैं बता रहा हूँ, सबसे अपनी जो ये जो थीम है ना उसको बना लो कि ये एक जो टैगलाइन है कि रिस्क नहीं लोगे, सुना ही होगा, रिस्क नहीं लो लेना सबसे बड़ा रिस्क है। तो गाइस ये फैक्ट है, कहीं ना कहीं आपको रिस्क लेना ही पड़ेगा, और नहीं रिस्क लोगे तो एक दिन वर्ल्ड आपको बता देगा कि नहीं लेके क्या गलत किया है तुमने, ठीक है। तो वो बहुत बड़ा रिस्क है। तो अब मैं बताता हूँ TRADING में रिस्क मैनेजमेंट क्या है। तो गाइस देखो, रिस्क मैनेजमेंट में सबसे पहले आपको मैं क्लियर वर्ड में बताऊं तो रिस्क मैनेजमेंट में आपको करना क्या होता है, आपको सिंपली हर जो स्टेप है ना जो आप TRADING में यूज़ करोगे वो पहले आपको कैलकुलेटेड माइंडसेट से चलना पड़ता है। तो आपको नॉर्मल लैंग्वेज में बताता हूँ। तो देखो गाइस, नॉर्मल लैंग्वेज में आपको सिंपली बताता हूँ कि करना क्या होता है, कैसे करना होता है और क्या ही करना होता है। तो अब देखो रिस्क मैनेजमेंट में गाइस आपको सिंपली पता है क्या होता है। मनी मैनेजमेंट तो गाइस ये हो गया कि आपने मनी मैनेजमेंट बना दिया कि कितना मैं कम रिस्क लूँगा और मैं प्रॉफिट करूँगा। तो गाइस देखो, मनी मैनेजमेंट से आपका प्रॉफिट नहीं होगा कभी भी, मैं आज आपको फैक्ट बता देता हूँ, ठीक है। ये पर्सनल ओपिनियन भी कह रहा हूँ, चाहे जो भी ये कह रहा है ना गाइस, तो उसकी वीडियो में एक चीज़ देखना, वो खुद की वीडियो में भी अपने कैपिटल का रिस्क लेता होगा और वो आपको सजेस्ट करेगा कि रिस्क मत लो। तो गाइस वो आपको सरेआम पागल बना रहे हैं। अब रिस्क मैनेजमेंट देखो गाइस, ये नहीं होता कि आप सारा अमाउंट फेंक के आ जाओ एक ट्रेड के ऊपर। रिस्क मैनेजमेंट पता है क्या होता है, आपको सिंपली ना कुछ अपने जो ट्रेड्स पैटर्न है या किसी भी चीज़ या किसी बंदे पे ही ले रहे हो, ठीक है, तो आपको एक क्राइटेरिया बनाना होता है कि अगर मेरे को ऐसी कंडीशन मिली और नॉर्मल जैसे आप कोई भी नॉर्मल TRADING ले रहे हो वो एक परसेंट दो परसेंट कैपिटल से या तीन परसेंट चार परसेंट दो तीन परसेंट चार परसेंट की कैपिटल से आप नॉर्मल TRADING करते हो। बट रिस्क देखो, आपको अब रिस्क मैनेजमेंट क्या होता है, अब आपको कई ऐसे मतलब स्ट्रेटजीज या पैटर्न्स या कंडीशंस आपके अकॉर्डिंगली जो भी आपने TRADING जर्नी में सीखा है या आप किसी बंदे को फॉलो करते हो, उसी के फॉलो करने पे कोई आप लगाओ कि उसका अगर कुछ होता है या कोई पैटर्न मतलब ट्रेड लॉस होती है या फिर एक ट्रेड लॉस होती है, उसके बाद में अगर, अगर वो दूसरा देता है तो उसके लॉसेस होते हैं अगर कंटिन्यू दो, तो मैं अपना रिस्क जो है उसको वहाँ पे एंटर करूँगा। तो अब देखो गाइस, अब रिस्क मैनेजमेंट में करना क्या होता है, अब रिस्क मैनेजमेंट में ना पर्टिकुलरली आपको क्या करना होता है, एक ट्रेड का आपको स्पेसिफाइड अमाउंट होता है, मतलब आप स्पेसिफाइड रिस्क ले रहे हो उस ट्रेड के ऊपर। जैसे नॉर्मल TRADING का मनी मैनेजमेंट से दो तीन परसेंट से ट्रेड कर रहे हो, अब कोई सिग्नल है जो आपकी कंडीशंस, आपको पहले एक ऐसी कंडीशन बनानी पड़ेगी कि भाई देखो ऐसा हुआ तो अगर मेरे साथ मतलब अगर मार्केट ऐसी कंडीशन फुलफिल करता है, ये स्ट्रेटेजी पे चलता है, तो गाइज मैं यहाँ पे रिस्क लूँगा अपने कैपिटल का दस परसेंट, ठीक है। तो ये हो गया रिस्क मैनेजमेंट आपका कि आपका जब भी मार्केट में वो सिग्नल अपीयर होगा तो आप उसी सिग्नल के लिए, खाली उसी सिग्नल के लिए आप दस परसेंट इन्वेस्ट करोगे और बाकी जितने भी सिग्नल होंगे उस पर आप एक दो परसेंट ही इन्वेस्ट करोगे। तो इसको कहते हैं guys risk management. Risk management मतलब इनडायरेक्टली मैं सिंपल सा बता दूँ ना आपको, तो अब देखो गाइज रिस्क मैनेजमेंट में अगर सिंपल भाषा में मैं आपको बताऊँ ना, तो एक कैलकुलेटेड रिस्क है जो आपने पहले से प्री प्लान कर रखा है और उसे आप इंश्योर कर रहे हो। अब देखो गाइज यहाँ पे दो चीज़ होती हैं, अगर आप जब भी कैलकुलेटेड रिस्क लोगे ना आप कभी लॉस नहीं करोगे, और जब भी आप बिना कुछ कैलकुलेट किए सीधा रिस्क लोगे आप हमेशा लॉस करोगे। अगर आप हमेशा कैलकुलेटेड रिस्क लोगे अपने कैलकुलेशंस के हिसाब से, आपने जो भी मतलब अपनी कंडीशंस बनाई है कि ऐसा होगा या मुझे ये सिग्नल्स मिलेंगे, दो तीन सिग्नल पैटर्न आपने या TRADING स्ट्रेटजी के ऊपर पैटर्न बना लिए जो कि आपको बहुत रेयर मिलते हैं, ठीक है, एक दिन में आपको कभी दो दिन में एक मिलता है, एक दिन में एक मिलता है, तो मैं उसके ऊपर जो है अपना टेन परसेंट अमाउंट इन्वेस्ट कर दूंगा क्योंकि वो मेरा रिस्क मैनेजमेंट है। और अब मैं इसके फ़ायदे बताता हूँ आपको। मान लो इन केस आपका वो सिग्नल किसी भी तरह से सपोज करने को कह रहा हूँ ओनली लॉस हो जाता है, तो गाइस देखो आपने वहाँ पे कैलकुलेटेड रिस्क लिया है तो आपका सिर्फ दस परसेंट ही रिस्क होगा, अब वो आपका लॉस होगा। अब दस परसेंट लॉस भी हो जाएगा ना गाइस, तो आपके माइंड में एक चीज़ रहेगी जो मैं आज आपको फैक्ट बता रहा हूँ कि अगर मैंने कैलकुलेटेड रिस्क नहीं लिया होता तो आप क्या करते, ये सिग्नल देखने के बाद ये देखो गाइस, एक होता है ना माइंड जो होता है ना, सिचुएशन देख के अपने आप कुछ आप कर लेते हो, ठीक है। जैसे सिचुएशन आपको सिग्नल दिखेगा ना, जो आप मतलब जिसमें आप रिस्क लोगे या ऐसा सिग्नल जो भी होता है, वो सिग्नल आपको अपने आप ही अप, अपनी तरफ अट्रैक्ट कर लेगा कि आओ भाई मुझ पर बड़ा अमाउंट लगाओ। तो गाइस अब इस कंडीशन में क्या होता है ना, अगर आपके पास कैलकुलेटेड रिस्क मैनेजमेंट नहीं है, आप क्या करते हो, सिंपल से जो है अपना बड़ा अमाउंट स्ट्रेट की तरफ फेंक देते हो, सौ डॉलर दो सौ डॉलर अपने कैपिटल का ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट फेंक देते हो, क्योंकि मेरे को पता है आप लॉस में होगे और आप सोचोगे कि मतलब मैं लॉस में हूँ, मेरा रिकवरी भी हो जाए और मेरा प्रॉफिट भी हो जाए। और जो बंदा प्रॉफिट में होगा वो सोचेगा मैं एक दिन में कैपिटल डबल कर लूँ, तो वो क्या करेगा, सिंपल से जो है वो सिग्नल पे ज़्यादा अमाउंट इन्वेस्ट कर देगा। और एक बंदा जो रिस्क मैनेजमेंट करते हुए चल रहा है वो क्या करेगा गाइस, वो सिंपली अपना टेन परसेंट रिस्क डालेगा। अगर उसका लॉस होता है गाइस, ठीक है, तो उसको कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, दस परसेंट लॉस होगा, बट वो खुश होगा। क्यों? क्योंकि अगर मैं नॉर्मल में होता, नॉर्मल बंदे की तरह होता, तो मेरा यहाँ पे कैपिटल पचास परसेंट लॉस होता और उस लॉस के कारण मैं और भी बड़ा लॉस, अपना पूरा कैपिटल ब्लो अप कर देता। तो गाइज ये होता है डिफरेंस रिस्क मैनेजमेंट से जो आपके माइंडसेट में आता है गाइज। अब नॉर्मल बंदा क्या करेगा, पचास साठ परसेंट की ट्रेड ले लेगा, अब वो लॉस कर लेगा वहाँ पे मनी मैनेजमेंट से, और उसके बाद वो अपना अकाउंट ब्लो कर लेगा, उसको कोई नहीं रोक सकता, वो अपने आप ही कर लेगा और मार्केट अपने आप ही करवा लेगा। तो ये होता है गाइस जो मैं आपको बता रहा था कि आपको हमेशा कैलकुलेटेड रिस्क लेना होता है। अब देखो TRADING में कैलकुलेटेड रिस्क लोगे ना गाइस, तो आपको भी पता है जो सिग्नल पे आप टेन परसेंट इतना मन सोच के जिस कंडीशंस पे आप ट्रेड लेने वाले हो, वो कम से कम भी नहीं तो गाइस दस में से आठ बार तो विन होने वाली है। तो अब आठ बार में आप अस्सी परसेंट प्रॉफिट कर लोगे और बीस परसेंट नॉट, तो सिक्सटी परसेंट ओवरऑल प्रॉफिट में होगे। और बिना रिस्क मैनेजमेंट के खेलोगे तो दो दिन में आपका ब्लो होना गारंटी। क्योंकि देखो मैंने मान लिया आप बड़ा प्रॉफिट भी कर लोगे, ठीक है, आप उन आठ दिनों में अच्छा खासा प्रॉफिट भी कर लोगे, लेकिन बिना रिस्क मैनेजमेंट के ना गाइस वो दो दिन में उस बड़े प्रॉफिट के साथ साथ अपना कैपिटल भी डुबा बैठोगे वो दो लॉसेज में। और अगर रिस्क मैनेजमेंट के साथ होगे ना तो अस्सी परसेंट आपका प्रॉफिट हुआ और ट्वेंटी परसेंट लॉस हुआ, डायरेक्टली आप सिक्सटी परसेंट प्रॉफिट में बैठोगे और आपको ऐसा कोई मतलब माइंड पे प्रेशर भी नहीं रहेगा कि मैंने एक्स्ट्रा मेरा अमाउंट लॉस हो गया, और दिन भर टेंशन भी नहीं रहेगी। तो ये होता है गाइस रिस्क मैनेजमेंट। तो चलो ये गाइस मैंने एक टॉपिक था जो मेरे को डिफाइन करना था, कोर्स का पार्ट था, बट आज बता दिया मैंने क्योंकि ओटीसी मार्केट था और ट्रिक भी थी, बट तो सोचा आज मेरे को अच्छा लग रहा था बताता हूँ ये पार्ट, क्योंकि बहुत दिन हो गई थी कोर्स की वीडियो है, तो मैंने ये आज की वीडियो में कवर अप कर लिया। इसको कोर्स का एक पार्ट ही समझ लेना, बस इसको टैग नहीं दिया मैंने। तो यही थी गाइस रिस्क मैनेजमेंट की बात। अब कुछ ओटीसी में मैं ट्रेड करने वाला हूँ गाइस, और ओटीसी में ट्रेड करते हैं क्योंकि आज वो बहुत बढ़िया ट्रिक है, मैं वर्क कर रहा था और दिखाता हूँ आपको। ये देखो अभी ये इस अकाउंट ग्रो करते हैं और इससे प्रॉफिट करते हैं आराम से, तो इस पर मैं आपको ट्रिक भी बताता हूँ, तो रेडी हो जाओ, अभी और भी लंबी वीडियो होने वाली है। तो चलो गाइस पहले अपनी मार्केट कंडीशन ढूंढते हैं।
तो यहाँ पे फटाफट से करेंसी वगैरह सेलेक्ट कर लेते हैं, तो देखते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ इस ट्रिक क्या है जिसको मैं आज यूज़ करने वाला हूँ आज वाली वीडियो में, और बहुत ही ज़्यादा मतलब तगड़ी वर्किंग ट्रिक है, आप लोग को भी मज़ा आ जाएगा। और गाइज हाँ, अभी इस वीडियो को लाइक कर दो, कमेंट भी कर दो, जितने बंदे telegram channel पे ज्वाइन नहीं है फटाफट से ज्वाइन हो जाओ, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा, फटाफट से जाओ और ज्वाइन हो जाओ, और वहाँ पे हम फ्री सिग्नल्स देते हैं, उससे आप अच्छा खासा प्रॉफिट भी अर्न कर सकते हो। तो चलो गाइज यहाँ पे हम फटाफट से मार्केट चेंज कर लेते हैं। तो देखो गाइज यहाँ पे मैंने यूरो जीबीपी का मार्केट देखो मैंने यहाँ पे ओपन कर लिया है। तो अब देखो हाँ, अब यहाँ पे अगर आप देखोगे ना गाइस तो यहाँ पे दो कैंडल आप देखोगे, ठीक है। तो अब दोनों कैंडल गाइस आप अपनी स्क्रीन के ऊपर ध्यान से देखो, दोनों जो है आपकी हैंगिंग और हैमर कैंडल बनी गाइस, जैसा कि आप देख रहे होगे अपनी स्क्रीन के ऊपर, और दोनों जो है गाइस वो अपोजिट डायरेक्शन में देखो चल रही हैं। तो अब देखो मैंने यहाँ पे अप की ट्रेड ली। अब आपको मैं बताता हूँ इस बेसिकली ट्रिक में करना क्या है आपको। तो अब देखो गाइस आपको इस बेसिक ट्रिक में आपको करना क्या है, आपको सिंपली सबसे पहले तो आपको वेट करना है कि मार्केट जो भी कंडीशन में हैंगिंग और हैमर कैंडल बनाए, ठीक है, और दोनों अलग डायरेक्शन में बनाए, ठीक है, दोनों एक दूसरे का मतलब ग्रीन है और रेड है, मतलब दोनों जिस तरह से आप अभी अपनी स्क्रीन के ऊपर पैटर्न देख रहे होगे ये कुछ इस तरह का पैटर्न होता है गाइस। तो अब आपको इस पैटर्न में सिंपली क्या करना है गाइस, आपको वेट करना है कि ये जो नेक्स्ट कैंडल है उसका ओपनिंग देखना है आपको। अगर नेक्स्ट कैंडल ओपन ग्रीन से होता है तो फटाफट से गाइस एक मिनट के लिए आप ले लें, क्योंकि ये कैंडल जो है वो आपकी डीप रहेगी, जैसा अभी आप देख रहे होगे ट्रेड भी विन चल रही है। तो अब देखो गाइज आपको करना क्या था, अब यहाँ पे जिस भी डायरेक्शन में पहली आपकी शेडोज पड़े उस डायरेक्शन में गाइज आपको ट्रेड करना है। लाइक देखो यहाँ पे आपको सिंपली वेट करना है कि हैंगिंग और हैमर कैंडल आपकी दोनों बने अपोजिट कलर में, आपकी डिफरेंट कलर में बन जाए। उसके बाद आपको सिंपल क्या करना है, वेट करना है कि मार्केट की नेक्स्ट कैंडल किस डायरेक्शन में ओपन होती है और उसी डायरेक्शन में गाइज आपको एक मिनट की ट्रेड लेनी है। ये बहुत तगड़ी स्ट्रेटेजी है जिससे मैं यूज़ कर रहा था और ये बहुत अच्छी वर्क भी कर रही है गाइस। तो मैंने यहाँ पे वन स्टेप इससे कंपाउंड कर लिया था और बहुत अच्छा मेरे को इस पे ट्रस्ट था कि ये गाइस विनिंग देती ही है देती, और आप इसे यूज़ कर सकते हो और ये अच्छा खासा ही आपको प्रॉफिट कराएगी। तो आप भी इसे ऐसे यूज़ करके अर्न कर सकते हो। और गाइस इसके आगे के कंपाउंडिंग स्टेप्स जो हैं वो अपने telegram पे डालने वाला हूँ, तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर दिया होगा, फटाफट से ज्वाइन हो जाओ। और वहाँ पे मैं आपको इसके अगले जो कंपाउंडिंग स्टेप है वो ऑलरेडी डाल चुका हूँ, वो देख लो आप वहाँ पे जाके। और आपकी नेक्स्ट वीडियो जगह है जो कोर्स का पार्ट आने वाला है तो उसके लिए भी रेडी हो जाओ। और कल मैं इसकी जो मैंने आगे जो इससे कंपाउंड करके अमाउंट बनाया मैंने उसको आपको बताऊंगा कि कैसे मैंने इससे आगे इस अकाउंट को ग्रो करके टेन के तक लेके गया था। और भी कई ट्रिक्स थी जिसको मैंने कंबाइन करके इस ओटीसी में अपने अकाउंट को मल्टीप्लाई कर लिया इंटू टेन टाइम्स। तो ये सारी चीज़ें मैं आगे आपको बताने वाला हूँ। तो अभी से चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को ऑन कर लो, क्योंकि कल की वीडियो और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। आगे बताऊंगा मैंने इस अकाउंट के साथ कैसे ग्रो किया और मैंने आगे कैसे रिस्क मैनेजमेंट किया वो भी मैं आपको दिखाने वाला हूँ, तो उसके लिए भी रेडी हो जाओ। तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दो और एक कमेंट कर दो। और यही थी गाइस आज की वीडियो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।